नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि किसी भी देश को अगर सुपर पावर बनना है तो उसे किस चीज़ की ज़रूरत होगी, तो दोस्तों आप में से 90 परसेंट लोगों का आंसर वेपन्स होगा। और हथियारों की रेस में तीन देशों का आज नाम आता है, उसमें अमेरिका, रशिया और चाइना है। लेकिन अगर भारत को आने वाले टाइम में एक सुपर पावर बनना है तो उसके लिए भारत को खुद ही हथियार बनाने होंगे। और दोस्तों, अगर भारत 25 से 30 साल पहले हथियार बनाना शुरू कर देता तो आज भारत का नाम चाइना से ऊपर होता। ऐसे में दोस्तों, अब न्यूज़ निकलकर ये सामने आई है कि गवर्नमेंट की साइड से ये डिसीजन लिया गया है कि आने वाले दो हफ्तों के अंदर भारत अपनी आर्म्ड फोर्सेस पर 11,535 करोड़ रुपए खर्च करने वाला है और इससे आने वाले टाइम में मेक इन इंडिया को भी बढ़ावा मिलने वाला है और अपने देश में बहुत से लोगों को रोजगार भी मिलने वाला है। इसी के चलते अब ये डिसीजन लिया गया है कि भारत को खुद के बनाए हुए 25 लाइट वेट हेलीकॉप्टर, ड्रोन और कुछ रडार सिस्टम भारतीय सेना को दिए जाएंगे। और दोस्तों, इसी बीच 5000 करोड़ रुपए की एक डील भी हुई है जिसमें साढ़े सात लाख ए के दो सौ तीन असोल्ट राइफल भी भारतीय सेना को दी जाएंगी और ये डील पूरी तरीके से फाइनलाइज हो चुकी है। और इसी के साथ साथ नेवी के नेवी को भी 1735 करोड़ रुपए मिलने वाले हैं, जिसमें नेवी को 40 एंटी शिप क्रूज मिसाइल मिलने वाली हैं और इसमें कुछ स्पेयर पार्ट भी होंगे और 10 नेवल शिप भी होंगे और अनमैन्ड सिस्टम भी होंगे। और अगर उधर एयरफोर्स की बात करें तो एयरफोर्स के लिए 1000 करोड़ रुपए इन पैसों में से दिए जाने वाले हैं और एयरफोर्स इस पैसे का इस्तेमाल अपने सुखोई 30 एमकेआई को अपग्रेड करने में करने वाली है। और इस पैसे से डीआरडीओ अपने सुखोई 30 एमकेआई के लिए नेक्स्ट जनरेशन के रडार बनाने वाला है और इस पैसे से फाइटर जेट में और अच्छे मॉडिफिकेशन किए जाएंगे, जिससे आने वाले टाइम में भारत खुद के पैसे से खुद के हथियार बनाएगा और किसी भी देश से आने वाले टाइम में भारत कोई भी हथियार नहीं खरीदेगा। और इसका फायदा ये होगा कि आने वाले टाइम में भारत जल्द से जल्द सुपर पावर बन जाएगा। Thanks for watching this video. Have a good day.